अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद है बहुत अच्छे हैं और मज़े में हैं। और घर के वो नीट क्लीन करने के बाद हम अपने घर के जो मेन जगह है, जो हमारे घर का दिल है, जो हमारे घर की जान है, हम वहाँ चलते हैं। मतलब कि हम चलते हैं किचन में। और आज जो है किचन में मैंने सब्ज़ियाँ ली हैं ढेर सारी, मतलब कि मैंने यहाँ पे लिए हैं कचनार और हरे चने, पुदीना लिया है मैंने, और फिर साथ में मैंने अदरक लहसुन ले लिया है, और साथ में फिर मैंने ली हैं सांवली तोरियाँ, मतलब कि उसको काली तोरियाँ भी कहते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आज हम जो है सब्ज़ियाँ जो है कुछ साफ़ करके मैं रख लूँगी, और पुदीना और धनिया का जो है वो हम लोग बनाएंगे, चटनी बना लेंगे, ठीक है। और नींबू एक ही आज मुझे मिला था, नींबू इसके अलावा हमें मिले नहीं, ठीक है। और टमाटर जो है, टमाटर भी सब्ज़ी वाले के पास कम थे, तो खैर मैंने ले लिए कि चलो आज का दिन तो हमारा मैनेज हो ही जाएगा। तो खैर दोस्तों, ये देखें कितनी कलरफुल सी सब्ज़ियाँ हैं और इतनी खूबसूरत सब्ज़ियाँ हैं कि देख के ही दिल चाहता है कि आप कुछ ना कुछ ज़रूर पकाएं, कुछ ना कुछ ज़रूर मज़े का बनाएं। तो जो हरे चने मैंने लिए हैं ना, वो मेरी मदर इन लॉ को भी बहुत पसंद थे और मेरी अम्मी को भी बहुत पसंद थे, ठीक है। और जैसे ही सीज़न आता था तो मेरी अम्मी तो चावलों में, गोश्त में, चिकन में, ठीक है, ज़रूर बनाती थी इनको। तो खैर मैं तो आज आलू के शोरबे के साथ इनको बना रही हूँ और ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं और इतने मज़े के बनते हैं कि आप कभी चावलों के साथ अगर इनको बनाएं, चावलों में डाल के, जैसे हम मटर पुलाव बनाते हैं, तो बहुत ही अच्छे लगेंगे आपको भी। तो खैर यहाँ पे मैं अदरक लहसुन जो है वो छील रही हूँ और फिर हम इसका पेस्ट बना लेंगे। मैं आज के लिए ही बस इसका पेस्ट बनाऊंगी, बाकी का काम जो है वो हम कल कर लेंगे, क्योंकि अगर मैं आ, सारा जो अदरक लहसुन जो है वो छीलूंगी या पेस्ट बनाना शुरू कर दूंगी तो बहुत सारा टाइम चला जाएगा। तो फिर मुझे खाना भी बनाना है और मुझे ना डिनर और लंच दोनों ही प्रिपेयर करने हैं। तो लंच के लिए तो मैं बना लूँगी ये हरे चने, और फिर जो है डिनर के लिए मुझे बनानी है काली तोरियाँ, क्योंकि जो है घर में कुछ लोग हरे चने खाते हैं, कुछ नहीं खाते, तो इसलिए फिर मुझे दो सब्ज़ियाँ बनाना है। तो खैर यहाँ पे मैं फटाफट से सब्ज़ियाँ बना लूँगी। और आज ना आ, मैं एक चीज़ सोच रही थी, क्योंकि कल जब मैं चर्च गई तो फिर मैंने वहाँ पे रास्ते में ना एक बहुत बड़ा सा बैनर लगा हुआ देखा था कि उस पे लिखा हुआ था हैप्पी वुमेन डे ना। तो मैं सोच रही थी कि यार हैप्पी वुमेन डे हमारे लिए तो हर ही वुमेन डे होता है, हर डे वुमेन डे है कि हम इतनी स्ट्रगल करते हैं, इतनी मेहनत करते हैं, घर वालों को खुश रखने की कोशिश करते हैं, घर साफ़ करना, बच्चों को संभालना, हस्बैंड को देखना, ससुराल वालों को देखना, हर चीज़ का ख्याल रखना। तो खैर तो इस, इन सब के साथ साथ ना हमें ख़ुद का भी ख़याल रखना चाहिए, ठीक है? अपने लिए टाइम निकालना चाहिए, बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम अपने लिए टाइम नहीं निकालते ना तो फिर जब वक्त निकल जाता है तो हमें इस चीज़ का एहसास होता है जब हम दूसरों को देखते हैं कि यार काश मैंने भी अपने लिए ऐसा कुछ किया होता। तो ख़ैर अपने लिए थोड़ा सा टाइम ज़रूर निकालना चाहिए ताकि हम लोग भी एक हेल्दी और अच्छी लाइफ गुजारें। कुछ लोग, कुछ फ्रेंड्स बनाने चाहिए, ठीक है? कुछ अपने लिए कभी शॉपिंग के लिए जाओ, कभी पार्लर जाओ, कभी कुछ कभी कुछ ज़रूर करना चाहिए, या कभी अकेले बैठ के कप चाय का ही इंजॉय कर लो ताकि टीवी देख लो, कोई मूवी देख लो, ताकि आपको थोड़ा फ्रेश फील हो। तो ख़ैर ये तो थी आज की बातें। तो ख़ैर इसके साथ साथ ना मैंने ना अपने लिए एक पानी की बोतल रखी हुई है यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि मौसम काफ़ी बदल गया है तो मैं साथ साथ पानी भी पी रही हूँ। और फिर जो है ना मेरी मशीन ख़राब है तो बस मुझे मैनुअल में ही पेस्ट बनाना पड़ेगा, तो वो भी मुझे ठीक करवाना है। तो मैंने ना एक चेक लिस्ट बनाई हुई है कि मैं जाऊंगी और एक साथ ही सारे काम करके बाज़ार से आ जाऊंगी, क्योंकि मेरे साथ नदाब होता है तो नदाब को मैं बाज़ार नहीं लेके जा सकती, उसको मैं घर पे छोड़ के जाती हूँ। तो फिर मुझे ये होता है कि चलो फिर एक ही दिन मैं जाऊँ और एक ही दिन में सारे काम निपटा के आ जाऊँ। तो ख़ैर यहाँ पे मैंने अदरक लहसुन जो है पीस लिया है, प्याज काट लिया है, टमाटर काट लिए हैं, हरी मिर्च काट ली है, ठीक है। तो ख़ैर अब हम लोग जो हैं वो अपना खाना बनाना स्टार्ट कर देंगे। तो ख़ैर जब अब गर्मियाँ आ गई हैं तो आप भी अपने साथ एक पानी की बोतल रखा करिए और जब भी किचन में काम करें तो साथ साथ पानी ज़रूर पिए। तो ख़ैर यहाँ पे मैंने आलू काटना शुरू कर दिए हैं और जब हम <laughs> चॉपिंग बोर्ड पे काटते हैं ना, कटिंग बोर्ड पे कुछ, तो वो एक टक टक की आवाज़ सी आती है ना, वो बहुत ही मज़े की लगती है। तो अदरक जब मैंने पीसा तो वो ना ऐसे ही उसके अंदर रेशे रेशे से थे, तो फिर जब वो अगर मैं उसको इस तरह से खाने में डालूँगी ना तो वो खाने में आएंगे सबके, तो इसलिए फिर मैंने उसको पानी में डाल के थोड़ी देर के लिए रख दिया। और अब जब मैं मसाला पीसूँगी तो वो पानी जो है वो मैं डाल दूँगी, ठीक है, उसके अंदर वो अदरक नहीं डालूँगी ताकि ना वो खाने में बहुत ज़्यादा फिर, फिर बुरा लगता है। तो खैर यहाँ पे मैंने तोरियाँ भी काट ली हैं और पुदीना भी कर लिया है साफ़। तो पुदीने की डंडियाँ जो हैं वो मैं ना एक पेपर में लपेट के रख लेती हूँ और उसकी ना मैं मॉर्निंग टी बनाती हूँ। मॉर्निंग टी के पानी को बॉयल करके उसके अंदर ये डंडियाँ डाल देती हूँ, फिर अदरक डाल के और उसकी एक टी बना लेती हूँ। तो यहाँ पे पुदीना जो है, पुदीने को मैं थोड़ी देर के लिए पानी में डिप कर दूँगी और डिप कर इसलिए कर दूँगी ताकि जो भी इसके अंदर डस्ट होगी, मिट्टी वगैरह, वो साफ़ हो जाएगी। और धनिया भी हम लोग काट के ना ऐसे ही पानी में डिप करके रख देंगे, ठीक है। तो हमारे जो हरे चने थे वो तो रेडी हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैं तोरियाँ बना रही हूँ क्योंकि वो बहुत ही कम थी, तो मैंने कहा चलो फ्राई पैन में ही बना लेती हूँ, थोड़ी सी तो है। तो खैर इजी सी थी, प्याज टमाटर डाला उसके अंदर, फिर मैंने वो तोरियाँ डाल दी और साथ में रेगुलर मसाले जो हमारे होते हैं ड्राई मसाले, और यहाँ पे मैंने चटनी भी साथ साथ बना ली है। और ये देखिए कितने यमी से कलरफुल से हमारे जो हैं वो हरे चने रेडी हैं और ये तोरियों की सब्ज़ी है और साथ में चटनी है। तो साथ में मैंने रायता भी बना लिया था। तो खैर अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलते हैं एक नए व्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़।